nipun bharat दीक्षा प्रशिक्षण कोर्स तेरह भाषा शिक्षण में परिवेशीय संसाधनों का महत्व की आकलन प्रश्नोत्तरी। एक शिक्षिका अपने बच्चों से उनके घर के सदस्यों के बारे में बातचीत कर रही है। शिक्षिका का उद्देश्य है। सही उत्तर है बच्चों को मौखिक अभिव्यक्ति के सहज अवसर प्रदान करना। भाषाई क्षमता संवर्धन में हम किन किन संसाधनों का प्रयोग परिवेशीय संसाधनों के रूप में कर सकते हैं? मानवीय एवं प्राकृतिक संसाधन को, ई वस्तुओं एवं सामग्रियों को, धरोहर, कला एवं शिल्प को एवं तकनीकी युक्त भौतिक संसाधनों को। सही उत्तर है एक, दो, तीन। भाषा की कक्षा को भाषा समृद्ध परिवेश के रूप में कैसे प्रस्तुत किया जा सकता है? सही उत्तर है कविता एवं कहानी के पोस्टर, कंकड़, फूल, पत्तियां, अखबार, पत्रिका इत्यादि का प्रदर्शन करके। निम्नलिखित में से कौन सी गतिविधि हिंदी व्याकरण में संज्ञा से परिचित करने हेतु उपयुक्त होगा? सही उत्तर है विद्यालय परिवेश में उपलब्ध समस्त मानवीय प्राकृतिक संसाधनों का प्रयोग करके। भाषा में परिवेशीय संसाधनों का प्रयोग करते समय क्या नहीं करना चाहिए? सही उत्तर है उच्चस्तरीय मानकीकृत भाषायुक्त साहित्यिक कृतियों का प्रयोग। भाषा में इस तरह के गतिविधियों का उद्देश्य है। इस प्रश्न का सही उत्तर है परिवेशीय संसाधनों को केंद्रित करते हुए भाषा शिक्षण करना, ताकि उनके अनुभव के संसार से जोड़ सके। प्राथमिक विद्यालय में शिक्षकों द्वारा वार्षिक कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस कार्यक्रम की रिपोर्ट सभी बच्चों को तैयार करने को कहा गया। शिक्षकों का उद्देश्य था ए पूरे कार्यक्रम का विवरण लेना, बी कार्यक्रम का प्रचार प्रसार बच्चों के माध्यम से करना, सी विभागीय क्षेत्रों एवं स्थितियों में हिंदी की विभिन्न प्रयुक्तियों को समझने की योग्यता का विकास, डी बच्चों की मौखिक अभिव्यक्ति के साथ साथ लेखन क्षमता का विकास एवं मूल्यांकन करना। सही उत्तर है सी डी। भाषा सीखने के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। इसका उत्तर है परिवेशीय संसाधनों द्वारा बुनियादी स्तर पर भाषा के किन आधारभूत भाषाई दक्षता के विकास से संबंधित समुचित अवसर प्राप्त होते हैं? आई श्रवण, दो बोलना, आई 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 पढ़ना एवं लिखना। इसका उत्तर है श्रवण, बोलना एक और दो। भाषा शिक्षिका के रूप में हमारा उत्तरदायित्व है। उत्तर है भाषा को परिवेश से जोड़ना।
इस प्रकार की अपडेट जानकारी के लिए हमारे चैनल से जुड़े। अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज पहले सब्सक्राइब कर ले और पास में जो बेल आइकन है उसे ऑल पर सेट कर दे। धन्यवाद।